Hello everybody, welcome to MP Trainer, मैं हूँ Saurab Thakur और आज हमारा fresh session स्टार्ट करने जा रहे हैं हम लोग फिर से Cat I am series का मैं उमीद करता हूँ कि इसके पहले जितने भी session हम लोगों ने स्टार्ट के जितने भी session के वीडियोस आप लोगों के लिए बनाए इस वीडियो के ठीक नीचे मैंने सारे वीडियोस के लिंक दे रखे हैं तो आप चाहे हैं तुनको देख सकते हैं इसके अलाब हम लोगों ने प्लेलिस्ट आप लोगों के लिए चीज़नों को आसान करने के लिए हमने वह ही बनाय हुआ है तो आप चाहे हैं तो CAT IM series की playlist को आप देख सकते हैं One second, ये video किसके लिए इस video को बनाने का objective agenda क्या है ये जो class session है, मारा CAT IM series का session है First of all, ये उन बच्चों के लिए जो CAT, ZAT, IFT, SNAP, NMAT, MAT, CMAT इस तरह की जितने भी MB entrance exam 2018-2019 में fight कर रहा है ये जब मैं video record कर रहा हूँ, ये October का month है, 2018 है इसके अलावा आज का session especially उन सारे बच्चों के लिए है जो इंडिया के सारे MB entrance exams, इसके अलावा GRI, GMAT इसके अलावा bank, SSE, FCAT, इसके अलावा campus जैसे exams को देने वाले है तो all and all, काफी आपको बढ़िया holistic view मिलेगा आज जो topic on reduces करने चाहरे हैं, वो permutation combination है इसके पहले कि मैं आगे बढ़ियों आपको एक disclaimer और देता हूँ ये previous video का extension है, जो मैंने previous video concept builder के नाम से डाला था तो अगर आप चाहें तो permutation combination का concept builder का video है हो सके तो उसको जरूर देखेगा, उसमें आपको बहुत बढ़िया तरीके समझ में आएगा ये fill कैसे करते है, numbers को fill करना आपको समझ में आएगा तो आपको PNC में confidence आना शुरू होगा cat में दो अलग अलग years में, दो question cat में से बहुत दार पूचा गया बढ़ आज की session में, मैं specifically 2 years से concept ले रहा हूँ जो number filling का concept है सबसे पहला, जो filling का concept जो मैं आपसे discuss करने जा रहा हूँ ये question है 2008 का तो क्या 2008 में question कुछ ऐसा दिया गया था ध्यान से देखेगा, language मैंने यहाँ पर crux लिखा है इसका की main question क्या था अगर आप चाहा है तो इस question को Facebook page MBA trainer या फिर Facebook page आप उसमें जाके actual question देख सकते हैं, download कर सकते हैं जैसा भी आपको comfortable हो, right तो जो question दिया गया था cat 2008 आप देख सकते हैं हाँ पर इसमें बोला गया था कि आपको 0 से लेके नहीं होना चाहिए 999 से बड़ा number होना चाहिए इसका मतलब मेरे ख्याल से यह inequality बिल्कु सही है agree करते हैं 4000 से बड़ा नहीं होना चाहिए number इसका मतलब 4000 तक number हो सकते हैं तो यह inequality भी बिल्कु सही है क्या सीखने को मिला हमको यहां तक हमें ये सीखने को मिला कि यहां पर 1, 2, 3, 4 4 डिजिट नमबर के बारे में हमसे पूछा गया है और ये options given थे 499, 500, 376, 375, 376 and 501 देखें एक बार फिल करके इसको चलिए इसकी filling देखते हैं मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ कि इसके लिए concept builder वीडियो मैंने पहले बना रखा है और इसके पहले हम लोगों ने उसे post किया हुआ है तो ज़रूर देखे दीजिए एक बार प्लेलिस में जा कि concept builder वीडियो अगर आपको filling में थोड़ा भी doubt हो तो इस question को वैसे हम लोग बना तो तुरन सकते हैं पूश्किल से 20 सेकेंड भी नहीं लगीगा लेकिन पर सब्सक्राइब समझेगा तो हमें जो चीज बोली गए हमें बोला गया कि आप एक काम कीजिए ऐसे फोर डिजिट नंबर बनाई है फोर डिजिट नंबर का मतला हम लोग क्या समझते है units place आएगा, tens place आएगा, hundreds place आएगा and thousands place भी आएगा such that हमसे बोला कि triple nine से बड़ा होना चाहिए तो हाँ ठीक है, four digit number triple nine से बड़ा हो गई हो लेकिन एक और बहुत beautiful जो चीज बोली गई है, वो यह है कि यह numbers जो आप बनाए four thousand से जादा नहीं होने चाहिए का मतलब four thousand से less than equals to होने चाहिए agreed हमें जो digits दिये गए हैं, वो zero से लेकिन nine नहीं है zero, one, two, three and four digits यह हमको दिये गए हैं, तो हमें दिये गए zero, one, two, three, four, five digits दिये गए चले, start करते हैं तो start करते हैं यह काम करते हैं मैंने आपको previous video में जो concept builder ने बोला था start only about three digits, four digits हो तो भी यह मत सुचे कि first place से last place जाना है last से first, हमेशा condition को सबसे पहले fulfill करें अगर आप condition को सबसे पहले satisfy कर रहे हैं you'll get the answer, fine और जहां पर भी फसे मैंने आपको बोला था PNC में conditions, cases बनाईए आपको बहुत आसानी होगी last class से मैंने आपको यह भी बोला था कि जब कोई condition नहीं दिया जैसा इस कुछ नहीं flat out question है इस question में ज़्यादा कुछ नहीं है यह question आपसे बिल्कुल बनेगा इस तरह के question में सिर्फ एक चीज़ चाही है filling, उस ज़्यादा कुछ नहीं और यहाँ पे जो एक ही condition है जो default condition है वो यह है कि सामने वाले place पे zero नहीं आएगा बाकी तो फिर इनको fill ही करना ऐसा कुछ बहुत बड़ी चीज़ नहीं है देखते जाएगा मैं एक काम करता हूँ सामने वाले place पे मैंने zero को नहीं आने दिया zero क्यों नहीं आने दिया मैंने मैंने zero इसलिए नहीं आने दिया अगर zero आ गया सामने वाले place पे तो four digit number कैसे बनेगा एक काम करते है 4000 से उपर तो जा नहीं सकते तो अभी के लिए मैंने यहाँ पे four भी नहीं आने दिया तो एक बात बताईए जो previous वीडियो में थे तो आपको ध्यान होगा तो मैंने आपको यह कहा था two digit, three digit, four digit जो भी है अगर मैं और आप हम लोग एक mutual consensus रखेंगे अगर हमने three को circle कर दिया मतला हम लोगों ने three को कर दिया fix और अगर ऐसे लिखा है इसका मतला हम यह कह रहे है कि there are three ways of filling अगरी करते हैं अब आईए यहाँ पर वापस इस place को fill करने के one, two, three तीन तरीके हुए तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ तीन इससे confuse मत कीजेगा अगर मुझे यहाँ पर three fix करना होता तो मैं circle किया होता अभी मैंने यहाँ पर three लिखा मतलब एक, दो और यह तीन, तीन तरीके हैं fill करने के राइट? चलिए इसके अलावा हमसे तो repetition के बारे में कोई बात नहीं की गई numbers में जब ही कभी ऐसा हो कि repetition के बारे में कोई बात ना की जाए इसका मतलब कोई भी number कितने भी बार आ सकता है जो भी चीज अगर नहीं लिखी गई है मतलब अगर आपको बोलागे कि seven exactly once आना चाहिए तो seven को छोड़के बागी सब numbers यतने बार भी आना चाहिए आ सकते हैं बोलागे कि repetition is not allowed तब तो फिर not allowed है seven exactly दो बार आना चाहिए तो एक बार seven आगे एक और बार seven आगे अब seven नहीं आ सकता चलिए अब आप देखिएगा hundreds place hundreds place पर कहीं कोई constraint दोड़ी है zero से लेके four तक कोई भी आ सकता है मेरे कहल साब agree करते हैं कौन कोन आएगा zero आ सकता है one आ सकता है two आ सकता है three आ सकता है four आ सकता कोई भी आ सकता है filling के तरीके हो गए four यहां पर भी zero से four तक कोई भी आ सकता है फिर से filling के तरीके हो गए यहां पर five zero से four तक यहां पर कोई भी आ सकता है और फिर से filling के तरीके हो गए five आप में से जितने बचों ने पिछला वीडियो देखा होगा उनको अंदाजा होगा मैंने आपको बताया था कि multiplication क्या होता और addition क्या होता सबसे important चीज़ ओ PNC में है वो यही है कि multiplication कब लेते हैं addition कब लेते हैं हमको select करना 3 girls और 4 boys plus हमको select करना 3 blue markers और 3 black markers plus जहां पर भी या वाली चीज़ हो और वाली चीज़ हो यहां पर हम लोग यूस करेंगे plus और जहां पर भी and वाली चीज़ हो multiplication अगर आपको ध्यान होगा तो हम लोगों ने last class में यह में आपको बताया था जहां पर भी आपको choice given हो जहाँ पर भी आपको choice given हो जहाँ पर भी और वाले चीज़ा है प्लस जहाँ पर आपको कोई choice given ना हो and आ जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा multiplication इसी चीज़ को probability में कहते है union और इस चीज़ को probability में कहते है intersection probability and set theory दुनों आप देख सकते हैं समयने पर बात करेंगा उस पर तो आपको तो four digit number बनाना है तो units place चाहिए and tens place भी चाहिए and hundreds place भी चाहिए इसके साथ-साथ and thousands place भी चाहिए clear होगे सभी को तो हम लोगों ने इन तीनों को multiply किया हम दो चाहरो digits को units को tens को hundreds को and thousands को 5 into 5 into 5 is 125 into 3 is 375 यह answer आगया 375 तो क्या यह हमारा final answer है क्या क्योंकि 375 तो option में दिया हुआ है मैंगर आप चाहिए तो option देख सकते हैं तो क्या यह answer हुआ क्या कुछ और भी तो है जो बच रहा है क्या बच रहा पताईए आपको जो condition दी गई तो condition को अगर आप गौर से देखेंगे तो यहाँ पर 4000 से less than equals to but equals to भी तो है मतलब सर मतलब एक number और नहीं बन सकता क्या कौन सा number 4, 0, 0, 0 circle क्यों किया मैंने आपको साच में आगया हो circles लिखे है क्योंकि मैंने fix कर दिया तो कहने का मतलब यह हो गया 375 plus 1 so the answer is 376 376 हमारा answer हो गया so what is the answer 375, 376 क्या कहते हैं 376 is absolutely correct answer आपको यहाँ तक clear हो गया होगा तो यह 376 is a correct answer यह था क्या 2008 का question इस ही filling के तरीके से हम लोग एक और question देखते हैं चलिए यह वारा question देखे तो मेरे खेल से आप लोगोंने concept builder में filling को समझा होगा और उसका application देखा हम लोगोंने जो cat 2008 का question था second application आज एक और application देख लेता है इसी वीडियो में तो आपको इससे अच्छे clarity आजाएगी देखिए एक और question मैंने लिया cat से ही लिया cat 2002 में question पूछा गया था one second यह compress कर दिया मैंने question को crux of the matter यह लिखा हुआ है अगर आप question को देखना चाहते तो आप facebook में आप ठाक और mb10 और पेज में जाके देख लीजेगा यह बिलकुल वहाँ पे आपको available होगा question क्या था आप आपको पदायता हो question 2000, cat 2002 में यह पूछा गया था ऐसे कितने numbers बनेंगे 1 million से लेके 0 मतलब 0 से लेके 1 million के वीच में कितने numbers है कितने numbers है such that they must have 0, 7 or 8 मतलब using the digits 0, 7 and 8 how many numbers can be formed between 0 to 1 million तो 0 से लेके 1 million में कितने numbers बनेंगे using the digits 0, 7, 8 और यह था option 486, 728, 1086, 100 and none of these right, यह सवाल दिया गया था सबसे पहले चीज़ से यह होता है कि 1 million और 1 billion होता कितना है हम बोलते हैं, he is a millionaire so millionaire मतलब 1 million 1 million का मतलब होगा 10 to the power of 6 पहले चीज़ दूसरी चीज़, अब billionaire so 1 billion is 10 to the power of 9 मेरे खिर आपको दोनों चीज़े समझ में आगे होंगी अज़ना किया है तो, क्यों वैल्यूस लिखा है मैंने हमें बोला गिया हमें 0 से लेके 1 million तक कितने numbers बनेगी 0, 7 और 8 को यूज़ करके तो आपको यह समझ में आगे हो 0 से लेके 1 million 1, 2, 3, 4, 5, 6 अगर आप concept builder session का वीडियो नहीं देखे तो मैं फिर से एक बब आपको बोलूँगा कि एक बब ज़रूर देखेगा उससे में जो हमें बोलने जारा आपको समझने में बहुत आसानी होगी मैंने आपको बोला देखिए आप चाहें तो इसको add करकर के बना सकते हैं अलगला cases लेके 0, 7, 8 को single digit, number, double digit, number, triple digit four digit, five digit, इस तरह से या फिर total minus जो नहीं चाहिए अगर आप ऐसे भी करेंगे तो मेरे ख्याल है आपसे answer आएगा और in fact काफी जल्दी आ जाएगा total minus जो नहीं चाहिए is what you actually want total minus जो नहीं चाहिए यहाँ पर आजा है तो हमें बोला गया था 0 से लेके 1 million 0 से लेके 1 million बोला गया था तो फिर fill करने के तरीके थे 0, 7, 8 एक ही constraint दिया गया हम है कि 0, 7, 8 से fill करने आपको 0, 7, 8 units place पे भी आ सकते है 0, 7, 8 यहां 10th place पे भी 0, 7, 8 यहां भी आ सकते हैं 0, 7, 8 यहां भी आ सकते हैं यहां भी आने दिजें कोई दिक्कत नहीं है आप बोलेंगे सर सामने वाले place पे तो 0 नहीं हो सकता दिखते हैं ना आ जाना था कोई दिक्कत नहीं मैंने आपको बोला है total minus जो नहीं चाहिए consider कर लिजे कि यह 0 नहीं है consider as if it is any other number बट 0 चलिए अगर ऐसा है तो फिर fill करने की तरीके देख लेते हैं fill करने की तरीके तीन numbers होगे तो होगे 3 into 3 into 3 into 3 into 3 6 places होगे अब आप देखिए आपको यह भी चाहिए and यह भी चाहिए and यह भी चाहिए and यह numbers भी चाहिए अपने सभी को multiply किया और जैसे आपने सभी को multiply किया क्या आगिया 3 to the power of 6 what is 3 to the power of 6 3 to the power of 6 is 729 यहां तो कि मेरा क्याला आप रोग समझ चुक्यों होगे fine लेकिन एक case नहीं आ रहा होगा कौन सा case नहीं चाहिए हमें बोला कि total numbers बनाने है between 1 million से लेके zero तो कौन सा case नहीं चाहिए हमें वो case नहीं चाहिए जिसमें हर एक place पे zero आ रहा है यह होगे 5 and this is one more तो total minus जो नहीं चाहिए क्या नहीं चाहिए यह एक case नहीं चाहिए तो answer कितना आ गया 728 729 minus 1 is 728 तो यह हमारा outcome आचुका है अग्री करते है तो आपके हिसाब से इसमें से क्या answer हुआ तो इसमें से हमारा answer हो गया 728 तो आप notice करें कि तो हम लोगों ने concept builder session में सबसे पहले यह देखा था कि इसकी filling कैसे करना है और क्या होता है and क्या होता है प्लस कहां भी उस करते है multiplication कहां भी उस करते है अगर आप में से बच्चों ने वो session नहीं देखा हो तो जरूर देखीगा उसके बाद back to back दो वीडियो में मैं आपको filling ही बता है एक question मैंने बो लिया था जो IFT में पूछा गया था जिसमें exactly one seven पूछा गया था exactly one seven at least one seven मेरे हिसाब सो सारे एक्जाम है तो आपको सारे एक्जाम बता सना उसके पूछा गया जातर एक्जाम इंडिया के mb entrance exams में campus के एक्जाम में bank exam में अडगल एक्जाम पूछा गया इसके लाव मैंने आज एक और example लिया इसमें हम लोगोंने cat two thousand eight इसके लवा cat two thousand two इसके लवा cat two thousand two इसके लिए दो अलगल example examples लिए filling को ही बताने के लिया थामने cat two thousand eight का जो question था हमें बोला गया था कि less than four thousand triple nine से बड़ी मतलब कुल मिला के चार डिजिट number बनाना है zero से four को use करके such that four thousand से less than equals two उसको fill कैसा करना हम वो सिखे इसके बाद हमें two thousand two कामले होने question लिया जिसमें हमको बोला गया ऐसे कितने numbers बनेंगे between zero and one million using the digits zero seven eight such that यहाँ पर जो conditions थी वो यह थी कि हम लोग सिरफ और सिरफ zero seven or eight को use कर गया तो मैंने आपको पिछले क्लास में बोला था या तो plus करके इस बन गए या तो multiplication करके या फिर total minus जो नहीं चाहिए देखिए आज का एक बहुत beautiful application था total minus जो नहीं चाहिएगा total minus जो नहीं चाहिए इसी कोड़ू चाहिए मैंने आपको कभी में सिर्फ ऐसा लिका मतलब उतने ways है फिल करने के हम यहाँ पर बोल रहे हैं कि हमने 3 को fix कर दिया और हम यहाँ पर बोले दिरा 3 ways to fill this right so this minus यह एक case हुआ is equals to 728 तो यहाँ तक मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा आप मुझे को जरूर बताईएगा कि यहाँ तक आपको कितना clear हुआ है कितना समझ में आया है समझ में नहीं आया है मैं आपको आज की assignment ले दो सवाल दे रहा हूँ यह दोनों की दोनों सवाल आप बनाईएगा और मुझे बताईएगा comment box में fine इसको यूज करके आपको बनाना है 3-digit number such that these 3-digit numbers यहाँ पे such that repetition allowed है repetition allowed नहीं है right that is it पुस और को condition यह second 0 से 5 को यूज करके आपको बनाना है वापस से 3-digit number such that क्या such that जितने भी numbers बने यह सारे कि सारे numbers 400 से less than equals to होने चाहिए बस यही condition है तो यह दोनों की दोनों सवाल आप बनाईएगा इसमें तो ख़र दो पार्ट है यह दोनों की दोनों सवाल बनाईएगा comment box से मुझे बनाईएगा मुझे भी clear हो जाएगा आपको समझ में आया कि नहीं आया इसके अलावे कोई और आसा टॉपिक होगा जो आपको इसमें प्रॉब्लम हो रही होगी PNC मैंने यहाप इसलिए स्टाट किया प्रॉब्लम मुझे लगता है quant का सब से important topics में से एक है number sum PNC probability यह सब बहुत अच्छे topic और तीसरा topic जो important है वो time split distance अगर आपके topic में grip अच्छा है तो आपको अच्छा रहेगा इसके अलाव भी आपकी topic में problem face करें होंगा comment box में बता सकते हैं तो we'll take that topic तो इसके आगे चीज़ देखेंगे आपनो next session में फिर आपनो next class में मिलते हैं तो मैं सौर्ण ठाकर आप लोगों से विदा लेता हूँ next class में मिलेंगे bye bye everybody take care